हेलो दोस्तों, मेरा नाम है Rv. दोस्तों रेडमी ने पहले फ़ोन लॉन्च किया था Note 10S, जो दोस्तों आपको मिल जाता है अभी भी चौदह हज़ार का। अब दोस्तों रेडमी ने एक और लेटेस्ट फ़ोन लॉन्च कर दिया Note 11 SE, जो आपको मिलता है दोस्तों इससे एक हज़ार और सस्ता तेरह हज़ार में। तो इस वीडियो में मैं इन दोनों में कंपैरिजन करके आपको बताऊंगा दोस्तों आपको Note 11 SE खरीदना चाहिए या फिर Note 10S खरीदना चाहिए थोड़ा पुराना। तो वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा और एक लाइक भी ज़रूर कर दीजिए। बाकी दोस्तों ऑनलाइन कई बार सेल लगती रहती है, फ़ोन्स के रेट काफ़ी कम हो जाते हैं, हो सकता है ये दोनों आपको और भी सस्ते मिल जाए। तो लेफ्ट साइड पर व्यू प्रोडक्ट्स का ऑप्शन है, उस पर क्लिक करके रेट चेक कर लीजिएगा, या फिर सब्सक्राइब के बटन के पास आपको ब्राउज प्रोडक्ट्स का फीचर मिल जाएगा, वहाँ से जाके आप देख सकते हैं। बाकी दोस्तों Note 10S जो है आपको मिल जाएगा चौदह हज़ार में। चलिए इसको अनबॉक्स करके देखते हैं आपको बॉक्स के अंदर क्या-क्या मिलता है। तो सबसे पहले फ़ोन मिल जाता है एक रैपर के अंदर। इसके बाद दोस्तों मिनी बॉक्स के अंदर आपको एक सिम इजेक्टर टूल लगा हुआ मिल जाता है। यूज़र मैनुअल दिए गए हैं इस तरीके से। एक मिल जाता है दोस्तों सिंपल ट्रांसपेरेंट कवर, कवर की क्वालिटी काफ़ी बढ़िया है। टाइप सी केबल भी दी गई है दोस्तों, ये चीज़ काफ़ी बढ़िया है। टाइप सी केबल मिल जाती है काफ़ी बढ़िया क्वालिटी में। और दोस्तों लास्ट में रखा हुआ मिलता है ये वाइट कलर में चार्जर, जिसकी बिल्ड क्वालिटी काफ़ी अच्छी है। और दोस्तों बढ़िया चीज़ ये है इसके साथ आपको चार्जर फास्ट मिल जाता है थर्टी थ्री what का। तो चार्जर आपको तैंतीस वॉट का दिया गया है, ये चीज़ बहुत ज़्यादा बढ़िया है। अब दोस्तों ये सारा सामान तो आपको मिलता है चौदह हज़ार में Note 10S के साथ, जो कि पुराना है। बाकी बॉक्स के कंटेंट्स काफ़ी अच्छे हैं। चलिए देखते हैं अगर आप एक हज़ार अपने बचा लेते हैं, Note 11 SE खरीदते हैं तो उसके साथ बॉक्स के अंदर क्या-क्या दिया गया है, दोनों में कंपैरिजन में कितना फ़र्क है। तो जैसे आप इसको अनबॉक्स करते हैं इसके अंदर भी आपको सबसे पहले उसी तरीके से फ़ोन मिल जाता है रैपर के अंदर। इसके बाद सिम इजेक्टर टूल के बाद यूज़र मैनुअल और एक कवर दिया गया है। बाकी दोस्तों टाइप सी केबल मिल जाती है। अब इन दोनों में फ़र्क सबसे बड़ा ये है, Note 11 SE के साथ आपको दोस्तों चार्जर नहीं मिलता बॉक्स के अंदर, इसमें काफ़ी बड़ी कमी है। तो एक हज़ार की वजह से आपको चार्जर नहीं मिलता इसके साथ। बात करें अब दोस्तों डिज़ाइन के बारे में, तो दोस्तों ये दोनों ही स्मार्टफोन्स आपको Note 10S भी और Note 11 SE दोनों ही फ़ोन्स आपको कलर में भी डिज़ाइन में भी बिल्कुल सेम ही मिल जाते हैं। तो जैसे Note 10S था पहले वैसे ही लॉन्च हो चुका है Note 11 SE। In fact दोस्तों वही फ़ोन है, डिज़ाइन को लेकर बिल्कुल वैसे ही सेम आपको मिल जाता है। कैमरे का डिज़ाइन भी आप देख सकते हैं आपको बिल्कुल सेम ही मिल जाता है। कंप्लीट डिज़ाइन दोस्तों आप देख सकते हैं, कलर भी सेम है, कैमरे का मॉड्यूल, इसी के साथ रेडमी की ब्रांडिंग और कलर्स के जो इफेक्ट हैं वो भी बिल्कुल आपको एक जैसे देखने को मिल जाते हैं। और दोस्तों डिज़ाइन की जो क्वालिटी है वो भी आपको दोनों के अंदर एक जैसी दी गई है। तो डिज़ाइन को लेकर दोस्तों वैसे Note 10S काफ़ी बढ़िया फ़ोन था, आप सभी को जो है और हमें भी बहुत ज़्यादा पसंद आया। अब दोस्तों Note 11 SE के अंदर थोड़ा डिज़ाइन अलग होना चाहिए था, क्योंकि इसका जो है नाम भी अलग है और काफ़ी टाइम बाद लॉन्च हुआ है, तो इसके अंदर डिफरेंट डिज़ाइन होता तो काफ़ी बढ़िया रहता, कम से कम कलर तो अलग होना चाहिए था। अब बात करें दोस्तों डिस्प्ले के बारे में, चलिए देख लेते हैं डिस्प्ले के अंदर कोई फ़र्क है या फिर नहीं। तो दोस्तों डिस्प्ले का साइज़ जो है वो भी आपको बिल्कुल एक जैसा मिल जाता है, six point four three inch की डिस्प्ले दी गई है दोनों में, साढ़े छः इंच के आसपास। और दोस्तों दोनों ही फ़ोन्स के अंदर आपको एमोलेड डिस्प्ले मिल जाती है। तो डिस्प्ले की क्वालिटी को लेकर भी दोस्तों दोनों ही फ़ोन्स काफ़ी ज़्यादा बढ़िया हैं और दोनों एक जैसे हैं। बाकी दोस्तों डिस्प्ले के अंदर आपको दोनों ही फ़ोन्स के अंदर नॉर्मल सिक्सटी हर्ट्ज़ का ही रिफ्रेश रेट दिया गया है, नाइन्टी हर्ट्ज़ का रिफ्रेश रेट दोनों में से आपको किसी में भी नहीं दिया गया।
यूज़र इंटरफेस कुछ इस तरीके से मिलता है। आप दोनों में ऐसे ऊपर की तरफ स्वाइप करेंगे आपको सारी एप्लीकेशंस मिल जाती हैं। दोनों के अंदर आपको ऐप ड्रॉर दिया गया है। बाकी दोस्तों डिस्प्ले की जो क्वालिटी है वो भी आपको दोनों के अंदर काफ़ी ज़्यादा बढ़िया मिल जाती है। एमोलेड डिस्प्ले है तो डिस्प्ले के जो कलर्स हैं वो काफ़ी ज़्यादा बढ़िया है। बाकी मैं आपको करीब से दिखा देता हूँ दोनों की डिस्प्ले बिल्कुल फुल ब्राइटनेस करके। डिस्प्ले के अंदर वैसे रिफ्रेश रेट भी सेम है, साइज़ भी सेम आपको मिल जाता है और दोस्तों जो क्वालिटी है वो भी आपको एक जैसी दी गई है। बाकी दोस्तों अब करीब से मैं आपको दिखा देता हूँ। अगर रिफ्रेश रेट जो है Note 11 SE के अंदर थोड़ा ज़्यादा होता, इसके अंदर 90 हर्ट्ज़ का रिफ्रेश रेट होता, काफ़ी ज़्यादा बढ़िया रहता, क्योंकि इसका प्राइस जो है वो कम तो है एक हज़ार, लेकिन दोस्तों लेटेस्ट है तो ये चीज़ तो थोड़ी डिफरेंट होनी चाहिए थी। बाकी दोस्तों डिस्प्ले का जो डिज़ाइन है वो भी बिल्कुल सेम है, पंच होल कैमरे वाला। कैमरे का साइज़ आपको काफ़ी छोटा मिल जाता है बीच में, तो कैमरे के डिज़ाइन को लेकर दोस्तों डिस्प्ले के डिज़ाइन में दोनों काफ़ी ज़्यादा बढ़िया है। और दोस्तों कलर्स अगर आप देखेंगे दोनों डिस्प्ले को बिल्कुल फुल ब्राइटनेस करके, तो वो भी आपको दोनों के अंदर बिल्कुल सेम ही मिलते हैं। तो Note 10S, Note 11 SE display को लेकर भी दोनों सेम हैं और दोस्तों इसी के साथ आपको डिज़ाइन में भी दोनों एक जैसे ही मिल जाते हैं। तो दोस्तों डिस्प्ले के अंदर भी कोई फ़र्क आपको नहीं मिलता, जो कि होना चाहिए था। Note 11 SE के अंदर अगर 90 हर्ट्ज़ का रिफ्रेश रेट होता तो बहुत बढ़िया हो जाता। इसी के साथ दोस्तों लेफ्ट साइड से आप देखेंगे दोनों में सिम की ट्रे दी गई है इस तरफ, दो सिम कार्ड एक मेमोरी कार्ड, तीनों चीज़ें एक साथ लगा सकते हैं। नीचे की साइड से आप देखेंगे तो charging port, speaker, mic, headphone jack मिल जाता है दोस्तों दोनों फ़ोन्स में। टाइप सी पोर्ट दिया गया है। राइट साइड से आप देखेंगे तो वॉल्यूम के बटन्स और पावर के बटन्स हैं। फिंगरप्रिंट स्कैनर दोस्तों दोनों में आपको साइड में मिलता है पावर के बटन के अंदर। ऊपर की साइड से आप देखेंगे तो साइडों से डिज़ाइन भी बिल्कुल सेम ही है और Features भी एक जैसे मिल जाते हैं। नॉइस कैंसिलेशन माइक दिया गया है, स्टीरियो स्पीकर्स मिल जाते हैं दोस्तों दोनों फ़ोन्स में और आईआर ब्लास्टर भी दिया गया है जिससे आपका टीवी, एसी वगैरह चल जाएगा। तो ये चीज़ें भी आपको दोनों में एक जैसी मिल जाती हैं और सेम है दोनों। दोस्तों इसी के साथ रैम और स्टोरेज भी आपको दोनों के अंदर बराबर दी गई है। छः जी बी रैम, चौंसठ जी बी इंटरनल स्टोरेज है दोनों के अंदर, six G B RAM, sixty four G B internal storage. तो इस चीज़ को लेकर भी दोनों एक जैसे हैं और दोनों के अंदर आपको थोड़ा सा जो है फ्री स्टोरेज में फ़र्क मिलता है। Note 10S में आपको अड़तालीस जी बी के आसपास फ्री मिल जाती है, Note 11 SE के अंदर सैंतालीस जी बी के आसपास। इसी के साथ दोस्तों दोनों फ़ोन्स में आपको एंड्रॉइड का इलेवन वर्जन दिया गया है, इस चीज़ में भी दोनों सेम है। Note 11 SE के अंदर एंड्रॉइड 12 होता तो बहुत ज़्यादा बढ़िया रहता क्योंकि ज़्यादा लेटेस्ट है ये। चलिए दोस्तों दोनों को एक साथ रीस्टार्ट करते हैं, देखते हैं कौन सा फ़ोन जो है ज़्यादा टाइम लगाता है रीस्टार्ट होने में। वैसे प्रोसेसर के बारे में बात करें तो दोस्तों वो भी आपको दोनों के अंदर बिल्कुल सेम ही दिया गया है, मीडियाटेक का जी नाइन्टी फाइव। अगर आप एक हैवी यूज़र हैं, परफॉर्मेंस आपको बढ़िया चाहिए तो वैसे दोस्तों दोनों ही फ़ोन्स बिल्कुल सेम है, आपको बिल्कुल भी फ़र्क देखने को नहीं मिलता। इन दोनों ही फ़ोन्स के अंदर आपको बिल्कुल सेम ही प्रोसेसर दिया गए हैं, जो कि अलग होना चाहिए था। Note 11 SE के अंदर अगर थोड़ा और ज़्यादा बेटर प्रोसेसर होता तो और ज़्यादा बढ़िया रहता। बिल्कुल सेम ही चीज़ देखने को मिल जाती है। बात करें दोस्तों बैटरी के बारे में तो दोस्तों दोनों फ़ोन्स के अंदर आपको पाँच हज़ार एम एच की बैटरी दी गई है। एक दिन का नॉर्मल बैटरी बैकअप दोनों के अंदर आपको आराम से मिल जाएगा। बैटरी को लेकर दोनों बहुत ज़्यादा बढ़िया है। बाकी दोस्तों आपको बहुत बड़ा मेजर फ़र्क देखने को नहीं मिलता। चलिए कुछ एप्लीकेशंस ओपन करते हैं, दोनों में एक साथ देखते हैं आपको स्पीड में थोड़ा फ़र्क मिलता है या फिर नहीं। तो रीस्टार्ट भी लगभग दोनों एक साथ हो गए। और दोस्तों डायलर मैंने ओपन किया, मैसेजेस ओपन किए, इसके अंदर आपको थोड़ी सी स्पीड में फ़र्क देखने को मिल जाता है, लेकिन इतना बड़ा मेजर फ़र्क नहीं है। तो दोस्तों स्पीड को लेकर दोनों फ़ोन्स बिल्कुल एक जैसे, आपको बहुत बड़ा मेजर फ़र्क देखने को नहीं मिलता।
बात करें दोस्तों कैमरे के बारे में तो दोस्तों दोनों फ़ोन्स के अंदर आपको बैक साइड पर जो मेन कैमरा मिलता है वो मिलता है सिक्सटी फोर एम पी चौंसठ मेगा पिक्सल। और दोस्तों परफॉर्मेंस जो है वो कैसी मिलती है उसको चेक कर लेते हैं। तो दोस्तों मैंने सेम साइज़ में जो है सेम डायरेक्शन में मैंने सेम फोटोज़ लिए दोनों फ़ोन से, तो उसके अंदर भी आपको बहुत बड़ा मेजर फ़र्क देखने को नहीं मिलता। दोनों के अंदर आपको कैमरा काफ़ी ज़्यादा बढ़िया दिया गया है और दोस्तों क्वालिटी आपको एक जैसी मिल जाती है कलर्स वगैरह के भी। इसी के साथ दोस्तों फोटोज़ की जो दोस्तों क्वालिटी है वो भी काफ़ी ज़्यादा बढ़िया है और दोनों के अंदर एक जैसी है। तो दोस्तों कैमरे को लेकर भी आपको बहुत ज़्यादा मेजर डिफरेंस देखने को नहीं मिलता। नॉर्मल फोटोज़ के अंदर भी, पोर्ट्रेट मोड के अंदर भी दोनों काफ़ी ज़्यादा बढ़िया हैं और एक जैसे हैं। तो दोस्तों ये सारी खूबियाँ कमी आपको मिलती हैं दोनों के अंदर। चलिए बात कर लेते हैं सबसे मेन चीज़ आपको दोनों में से कौन सा खरीदना चाहिए। देखिए दोस्तों डिस्प्ले की क्वालिटी भी सेम है, परफॉर्मेंस भी आपको एक जैसे मिल जाती है, प्रोसेसर सेम है, रैम और स्टोरेज भी बराबर है, डिज़ाइन भी बिल्कुल एक जैसा है, बैटरी भी एक जैसी दी गई है। तो लगभग सारी चीज़ों में दोस्तों Note 11 SE जो है Note 10S की तरह ही है। इनफैक्ट यही फ़ोन है, बस आपको फ़र्क ये मिल जाता है कि चार्जर आपको Note 10S के साथ मिल जाता है, Note 11 SE के साथ नहीं दिया गया। तो दोस्तों मैं आपसे यही कहूँगा कि आप जो है Note 10S खरीद लीजिएगा, एक हज़ार महंगा है लेकिन इसके साथ चार्जर मिल जाता है तो ये चीज़ ज़्यादा बढ़िया है। आप जो है Note 11 SE खरीदेंगे बिना चार्जर के तो उसके साथ आपको बाद में फिर दिक्कत होगी, कभी जो है घर में किसी और का चार्जर यूज़ करेंगे फिर उसमें कभी लड़ाई झगड़ा हो जाए ज़बरदस्ती का कि भाई बहन में लड़ाई हो गई चार्जर को लेकर। तो इस वजह से दोस्तों Note 10S खरीद लिएगा, वही ज़्यादा बढ़िया रहेगा। एक हज़ार रुपये महंगा है लेकिन दोस्तों बात की दिक्कत से बच जाएंगे। मुझे दोस्तों Note 10S ही पसंद आया। आप बताइएगा फिर भी कमेंट करके आपको इन दोनों में कौन सा ज़्यादा अच्छा लगा कौन सा नहीं, कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। बिना चार्जर के Note 11 SE नए नाम के साथ या फिर दोस्तों थोड़ा पुराना और बढ़िया दोस्तों बिल्कुल फिट Note 10S जिसके साथ चार्जर भी है बॉक्स के अंदर, कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वीडियो दोस्तों अगर आपको अच्छी लगी तो इसको एक लाइक करके जरूर जाइएगा। चैनल पर आप नए हैं, सब्सक्राइब आपने नहीं कर रखा तो सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि नए वीडियोस आप तक पहुंचते रहें। इसके अलावा दोस्तों वीडियो अगर आपको हेल्पफुल लगी तो अपने दोस्तों के साथ इसको शेयर जरूर कर दिएगा Whatsapp और फेसबुक पर। और दोस्तों ऑनलाइन सेल लगती रहती है, फ़ोन्स के रेट काफ़ी कम हो जाते हैं, हो सकता है ये आपको और भी सस्ता मिल जाए, Note ten S Note eleven S E के रेट पर मिल जाए। तो लेफ्ट साइड पर व्यू प्रोडक्ट्स का ऑप्शन है, उस पर क्लिक करके एक बार रेट जरूर चेक कर लीजिएगा। चलिए दोस्तों मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।